मैं वीरेंद्र सिंग और आप देख रहे हैं SM News भारत में क्रांती तथा प्रत्क्रांती के बाद जो बुद्ध धरम आने के बाद क्रांती हुई थी सामाजिक धार्मिक और पुश्मित्र सुंगुद्वारा ब्रहदरत की हत्या के बाद प्रत्क्रांती के फलसरूप इस देश में ब्रहमणबाद की बिजय हुई और ब्रहमणबाद की बिजय के साथ बहुत धर्म का पतन हुआ ब्रामणबाद की विजय के साथ साथ में ब्रामणबाद ने इस देश की विवस्था में क्या-क्या बदलाव किये ये बहुत महत्तुपूर है पीछे इस पर चर्चा की गई बर्ण को जाती में कैसे बदला जाती को वैसकार कैसे किया किस तरीके से काले कानून बनाए गए मह देकर राष्टियता के विकास कवा भी बहुत ही गहरी च्छती पहुंचाई है बाबा साहिब डॉक्टर अम्बिड कर कहते हैं कि किसी भी विसका प्रभाव उसका प्रियोग करने वाले के मूल उद्देश सितक सीमित नहीं रहता यही जाति के मामले में भी हुआ ब्रामणबाद ब्रामणों के बिरुद गैर ब्रामणों को पंग बना देना चाहता था उसकी योजना उन्हें राष्ट के रूप में विदेशी सक्ती के बिरुद पंग बना देने की नहीं थी लेकिन उनकी जाति रूपी जो बिस था उसका परणाम यह है कि उनमें ब्रामणबाद के ही नहीं बलकि बिदेशी सक्तियों के बिरुद भी सिर उठाने की सक्ती नहीं रह गई इस तरीके से उनके उपर प्रतिबंद लगाए गए कि उनका ब्रामणबाद के खिलाब तो दूर किसी के खिलाब भी सिर उठाने की हिम्मत नहीं रही सक्ती नहीं रही दूसरे सब्दों में अगर कहा जाए तो बाबा साब कहते हैं कि ब्राह्मन बाद ने जात्प्रथा को जन्म देकर राश्टी ताके विकास को अवरुद्ध किया बहुत भारी छती पहुंचाई है जो लोग एक ही करण की इन सक्तियों को देखते समझते हैं बेज़े स्विकार करेंगे कि देश में अंतर जाती ये विवाह या सैबोज का निसेद करना समाज को तोड़ देने के बराबर है जो कि ब्राह्मन बाद ने किया यह एकता के लिए मौत का पेगाम है एक जुट होकर काम करने के रास्ते में एक जवरजस्त बाधा है हम आगे चलकर देखेंगे कि ब्राह्मन बाद गैर ब्राह्मनों द्वारा इसे उखाड फैकने के लिए हर सन्युक्त कारवाई को विफल करने के बारे में सचेत था कभी भी कोई भी इस तरीके की अगर बात आई गैर ब्राह्मनों द्वारा इसे उखाड ने की उसके लिए हमेशा सचेत रहा था ये मनुस्मरती के समय की बात है लेकिन आज भी ये बात सकते है आज भी ये बात सकते है देश के 74 साल की आजादी के बाद या लोक तंत्र की विवस्था के बाद समय धाने के विवस्था के बाद आज भी यही इस्थिति है कि आज ब्रामण और ब्रामण बाद इस बात को आस्वस्त करना चाहता है कि किसी तरीके से चाहे सांपरदाय कुनमात पहलाए जाए, चाहे भावनात्मक मुद्दे उछा ले जाए, किसी तरीके से उनका ब्रामण बाद सुरच्छित रहना चाहिए. अगर जैसे बहुत सारे लोग हम कहते हैं कि हिंदू जात्पिर्था में किसी भी दोस्को स्विकार नहीं करेगा और एक दरश्टी से यह सही भी है बाबा साथ कहते हैं प्रत्येक परवार में उसके सदस्यों में एक दूसरे के प्रति प्रेम एकता और सहता करने की भावना होती है चोरों में भी एक दूसरे के सामान हितों के प्रत्सदवा होता है डाकूओं के गिरोह में सब का एक ही स्वार्थ होता है और सब एक दूसरे का ख्याल रखते हैं इनके गिरोह चाहे एक दूसरे के विरोधी क्यों ना हो तब भी इन में परस पर भाई चारे और अपने अपने लच्छ के पूर्ट समर्पन की भावना होती है और इसी से ये पहचाने जाते हैं इसी प्रकार हम कह सकते हैं कि एक जात में ये सबी गुण होते हैं जो किसी समाज में होने चाहिए। कौन से गुण? चोरों के गुण और डाकुओं के किरोहों के गुण। ये बहुत महत्वपूर और गहरी बात है जो बाबा साब ने अपने अनुभव के अदार पे कही है। आगे बाबा साब कहते हैं कि इसमें परस्पर प्रेम एकता और एक दूसरे की सहता करने की प्रवल भावना होती है जो किसी परवार के गुण कहे जाते हैं। चोरों जैसी बंदुता की भावना इसे सिरे प्राप्त है। इसमें निष्ठा और भाईचारे की भावना भी य होती है जो डाकूओं में मिलती है और भारत की यह ब्रहमणवादी सन्रचना के बारे में बाबा सयब कहते हैं कि यह चोरों और डाकूओं के गिरोहां से मिलती जुलती सनरचना है जात में प्रसंसनी गुड़ों के होने के कारण हिंदु गौरव का अनवव कर सकता है और यह कह सकता है कि जाती में कोई दोस नहीं होता लेकिन वह यह भूल जाता है कि उसकी जाती के वारे में यह धारणा कि यह सामाजिक संग्ठन का एक आधर सुरूप है जो इस अनुमान या कल्पना पर आधारत है कि प्रत्यक जात अपने आपको स्वतंत्र समाज कह सकती है यही उसका लच्छे है जैसा कि किसी राष्ट के संबंद में होता है लेकिन जब हम हिंदु समाज और उसी के अनुरूप जात पर विचार करते हैं तब यह सिधान्त अर्थही हो जाता है यह बाबा साब के विचार है आगे कहते हैं यहां तक किस विचार करते समय हिंदु यह कभी नहीं सुईकार करेगा कि जात प्रता एक बुराई है आज भी बड़े गर्व से कहते हैं कि जात प्रता अच्छी बात है तथाकतित राष्ट पिता गांधी भी इस बा बढुक्त है आप हिंदु तो को जात प्रता के दोसों के लिए उत्तरदाई ठेराएं तब अब अग्धेश्य तो यह बहुत सारे देशों में भी है तो यह कहने की बात है कि फिर बाबा साइब याद दिलाते हैं कि अगर हिंदु यह कहें कि प्रतेग समाज में ऐसे लेकिन यह उसको अपना सिकार बनाने में कोई संकोच नहीं करती कहने का मतलब है कि जो विवस्था जो व्यक्ति या जो संगठन समाज के हित के लिए काम करने की सोचता है तो ये तथाकतित ब्रामणबादी विवस्था जैसा बाबा साब ने उत्तर दिया डाकूओं के ग्रो गुटबाजी संकीड दलवंदी और ये सारी एक हो जाते हैं इसके रोक जाली के बीच इस समानता को अपनी ढाल बना नहीं सकता और उसके पीछे दुबकर बैठा नहीं रह सकता जैसे इस बसे पर कुछ करने के लिए ही ने क्योंकि कहते हैं कि दूसरे देसरों में भी ये गोरे काले की ऐसी ये वैसी ये तो हिंदू इसको ढाल नहीं बना सकता असामाजिक होते हैं और कुछ ऐसे समाज भी हैं जिन में बर्ग समाज बिरोधी होते हैं बर्ग प्रणाली वाले समाज और जात प्रणाली वाले समाज में अंतरफ सिर्फ इस बात में है कि बर्ग प्रणाली सिर्फ गैर सामाजिक होती है लेकिन जात प्रणाली तो निश् इस तरीके से भारत को राष्ट बनने में जात्पिर्था आड़े आई आगे बाबा साब कहते हैं दल्या गुट की अपनी प्रिथक्ता और एकांत्ता के कारण समाज बरोधी भावना व्याप्त हो जाती है और जहां भी किसी बरगया का स्वार्थ अपने तक्सीमित होता है व इसी ही भावना पाई जाती है इससे उसका पूर्ण संपर्क दूसरे बरगों के साथ नहीं रहता और उसका मुख्य देश पुनरगठित और संपर्क त्वारा प्रगति करने के बजाए उसी की रच्छा करना रह जाता है जो उसके पास पहले से है यह भावना राष्ट्रो को एक दूसरे से अलग कर देते हैं कि यह जो भावना है कि हमें अपना ही स्वार्थ देखना है यहां राष्ट की भावना गौण हो जाती है पीछे रह जाती है और बाबा साहब आगे कहते हैं कि समदाय पे उनका घर और समदाय में कोई संबंद नहीं रहता है ऐसे लोगों के अमीर और गरीव सिच्चित और सिच्चित में भेद बढ़ जाता है मुख्य बात यह है कि प्रतक्ता से जीवन संकीन और अनौप चारिक मात्र रह जाता है बर्ग में उसके आदर्स जड़ और स्वार्थ बूड हो जाते हैं इसलिए बाबा साब ने कहा है कि सब्सक्राइबेगा और समें किस मातरा में किस अध्यकDe रहता है उनके ऐसे कौन से है जिन से प्रत्यच रूप से इक दूसरे के सहवागी रहता है अन्ता संस्तावन के साथ सम्मंद रखने में वह हैं कोई सिसलिए अवांचनि नहीं है कि उसके कोई बर्ग कई बर्ग हैं यह तब वांचनी हो जाता है जब उसका बर्ग अलग-अलग हो जाते हैं हर बर्ग की अपनी अलग-अलग कारसेली होती है यही अलग-अलग बर्ग रहने की अलग-अलग रहने की प्रवर्ती समाज बिरोधी भावना पैदा हो जाती है और एक बनके रह जाता है इसमें बाबा साब ये भी कहते हैं कि भारत में ऐसे प्रबुद राजनीतिक और इतिहासकार मिल जाएंगे दोनों में ऐसे भारती आसानी से मिल जाते हैं जो जोरदा सब्दों में इसका खंडन करते हैं कि जाद विवस्था राष्ट प्रेम में आड़े आ जानते हैं कि भारत एक राष्ट है और जब कोई भारत राष्ट न कहकर देश कहता है तब ये बहुत गुसा हो जाते हैं जैसे कि उनके व्रुद्ध कोई खराब बात कह दी हो समझ में नहीं आता है द्रश्टिकोंड क्यों हैं राजनीतिक और इतियासकारों में जाद अतर लोग ब्रामण हैं और उनसे आसा नहीं हो सकती कि बे अपने पूर्वजों के कुक्रत्यों को स्विकार कर लें ये जो चीज है ये राष्ट के खिलाब हो जाती है और ये कहते हैं कि भारत एक देश तो हो सकता है लेकिन भारत राष्ट नहीं है इनसे कारण पूछिए कहें क्योंकि भारत एक राष्ट है कि भारत एक भावलेक काई है और यहां संस्कृत के मूल वूग एकता है ये कहते हैं यह तो तरक के लिए सुईकार किया जा सकता है फिर भी सच बात तो यह है से निसकर्ष निकलता है कि भारत एक राष्ट है भ्रांती को पाले रखना है सब्सक्राइब करते हैं कि एक दूसरे के सगे संबंदी हैं राष्टीताइब भावना तो धारूत तलवार की तरह होती है यह अपने संबंदियों के प्रत मैत्री भाव और जो लोग संबंदी नहीं है उनके प्रत अमैत्री भाव जागरत करती है और अगर हम भारत के परपेच में देखें तो यह कहना कि राष्टीता मुखत भूगोल संस्कृति का बिस राष्टी ताकि एक दूसरे के सगे संबंदी होने की वो बिल्कुल नहीं है एक दूसरे के जाती और धरम के नाम पे एक दूसरे के दुस्मन बने हुए हैं एक दूसरे को नीच दिखाने की कोशिस करते रहते हैं इसलिए भारत केवल एक देश है भारत राष्ट अभी तक नहीं बन पाया है और जब तक ये जात विवस्था भारत में लागू रहेगी भारत कभी राष्ट नहीं बन सकता सिर्फ एक देश है और देश रहेगा ये निसकर्स बाबा साहब ने निकाला है क्रांती तथा प्रतक्रांती खंड साथ में आप देखेंगे बाबा साहब की क् विस्तार से जानना चाहते हैं, इस पुस्तक को अवस्य पढ़े, आज बस इतना ही, अगर आपको ये सीरीज पसंद आ रही है, तो आप SM News की प्ले लिस्ट में जाकर इसके पीछे के एपिसोड देख सकते हैं, क्रांती तथा क्रांती के नाम से, और अगर आपको ये सीरीज प वो उठाएं, और सभी मेरा प्रणाम सुथार करें.